तो दोस्तों, आज अगस्त की छब्बीस तारीख है और आज हम बात करेंगे दस खूबसूरत पौधों की जो अगस्त सितंबर तक नर्सरी पर आसानी से मिल जाते हैं। सितंबर के बाद नर्सरी पर यह प्लांट दिखने कम हो जाते हैं या इन्हें हम नर्सरी पर नहीं पाते हैं। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप इस समय अपने गार्डन में लाकर शामिल कर सकते हैं। ये पौधे परमानेंट होते हैं और बहुत कम केयरिंग में गार्डन में फ्लावरिंग करते रहते हैं। तो समय रहते आप इन्हें अपने गार्डन में शामिल कर लें। तो आज की लिस्ट का पहला बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट या अलमंडा का है। अलमंडा के फ्लावर बहुत ही खूबसूरत होते हैं और इसके फ्लावर के रंग आपको नर्सरी पर कई मिल जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट रेनी सीजन में बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। पूरी गर्मी यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता रहता है और यह एक परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। अगर आप इसे एक बार लेकर आएंगे तो यह परमानेंट आपके गार्डन में बना रहेगा। इस प्लांट को आप कटिंग से भी बहुत ही आसानी से तैयार कर सकते हैं। इसकी कटिंग रेनी सीजन में बहुत ही जल्दी ग्रो हो जाती है। इस खूबसूरत प्लांट को आप ऐसी जगह रखें जहां पर इसे तीन चार घंटे की धूप मिल सके। बहुत ही खूबसूरत प्लांट को बहुत ही कम फर्टिलाइजर में गार्डन में यह लगातार फ्लावरिंग देता रहता है। ये देखिए, ये इसका येलो कलर है, बहुत ही खूबसूरत इसके सभी कलर होते हैं। इस समय यह प्लांट आपको नर्सरी पर देखने को मिल जाएगा, तो आप इस समय इसे ला करके नर्सरी से अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इस खूबसूरत प्लांट के प्राइस की बात कर ले तो यह खूबसूरत प्लांट लगभग साठ से सौ रुपये तक आपको नर्सरी पर मिल जाएगा। सितंबर तक नर्सरी पर मिलने वाले फूलों की खूबसूरत लिस्ट का आज का दूसरा बहुत ही खूबसूरत प्लांट या मिनी चांदनी का है। चांदनी की बहुत सारी वैरायटी इस समय आपको नर्सरी पर देखने को मिल जाएगी। इसके फ्लावर आप देखिए बहुत ही खूबसूरत छोटे छोटे होते हैं। इस मिनी चांदनी को पिनव्हील चांदनी भी कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता रहता है और बरसात शुरू होते ही यह प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से गार्डन में फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। अब इस पर फ्लावरिंग होना बहुत ही अच्छी तरह से शुरू हो गई है। तो इस खूबसूरत प्लांट को आप इस समय नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। यह खूबसूरत प्लांट नर्सरी पर लगभग आपको बहुत सस्ता तीस चालीस रुपये में मिल जाएगा। इस प्लांट को आप ऐसी जगह रखें जहां पर इसे तीन चार घंटे की धूप इस समय मिल सके। इस प्लांट को चांदनी का प्लांट इसलिए कहते हैं क्योंकि इसके फ्लावर रात में खिलते हैं। मिनी चांदनी को कटिंग से भी तैयार करना बहुत ही आसान होता है। इस समय आप इसकी कटिंग को ग्रो कर लें, बहुत ही जल्दी इसकी कटिंग चल पड़ती है। आज की लिस्ट का तीसरा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यह मोगरा का है। मोगरा एक बहुत ही अधिक खुशबू देने वाला फ्लावरिंग प्लांट है। इसकी खुशबू से पूरा गार्डन भर जाता है। इस समय इस प्लांट को आप नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इस समय यह प्लांट आपको नर्सरी पर तीस से चालीस रुपए तक मिल जाएगा। इस खूबसूरत प्लांट को आप कटिंग से भी तैयार कर सकते हैं। इसके फ्लावर गुच्छों में और ब्राइट वाइट कलर के खिलते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट बहुत सारी कॉस्मेटिक चीज़ बनाने में इसके फूलों का प्रयोग किया जाता है। मोगरा को बहुत ही शुभ प्लांट माना जाता है, तो इस खूबसूरत और शुभ प्लांट को आप अपने गार्डन में ज़रूर शामिल कर लें। यह परमानेंट प्लांट है, तो एक बार आप इसे लेकर आएंगे तो यह परमानेंट आपके गार्डन में बना रहेगा। सितंबर तक नर्सरी में मिलने वाली आज की लिस्ट का चौथा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यह अपराजिता का है।
अपराजिता जिसे शंख पुष्प भी कहते हैं, बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट होता है और इसके फ्लावर आप देखिए, फ्लावर इसके बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। इसके फ्लावर कई रंगों में आते हैं, लेकिन नर्सरी पर आपको इसके दो कलर ब्लू और वाइट कलर आसानी से मिल जाएंगे। बहुत ही शुभ माना जाता है यह प्लांट। इस प्लांट को उत्तर दिशा में लगाया जाता है जिससे पॉजिटिव एनर्जी मिलती है। अपराजिता को कटिंग और सीड दोनों से ग्रो आसानी से कर सकते हैं। इसके सीड इस पर मटर की फली की तरह से बनते हैं। इस समय इस खूबसूरत प्लांट को आप कटिंग और सीड दोनों तरह से ग्रो कर सकते हैं। प्लांट प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर यह प्लांट तीस से चालीस रुपए तक आपको मिल जाएगा। तो इस समय आप इस प्लांट को नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में जरूर शामिल कर लें। आज की लिस्ट का पांचवा बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यह पारिजात का है। पारिजात बहुत ही शुभ माना जाने वाला एक प्लांट है और इसके फ्लावर ब्राइट वाइट कलर के खिलते हैं। इस प्लांट को हर श्रृंगार भी कहते हैं। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट मेडिसिनल प्लांट भी है। हर श्रृंगार का प्रयोग बहुत सारी बीमारियों में किया जाता है। इसका प्रयोग मलेरिया में, जोड़ों के दर्द में और साथ ही साथ बालों के झड़ने पर इसके बीज का प्रयोग करते हैं। बहुत ही शुभ माने जाने वाला प्लांट बहुत ही अच्छी खुशबू भी देता है। बहुत ही हार्डी और easy to grow permanent plant है। इस प्लांट को आप इस समय नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। फरवरी से सितंबर तक यह लगातार ग्रोथ करता रहता है। इसके फूल आप अब सितंबर में देखेंगे और अक्टूबर में इसके फ्लावर बहुत ही अच्छी तरह से खिलते रहते हैं। तो इस समय आप इस प्लांट को कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। पारिजात के फ्लावर रात में खिलते हैं और दिन में आप देखेंगे इसके फ्लावर जहां पर यह प्लांट रखा है वहां पर ज़मीन पर गिरे रहते हैं। इस प्लांट को आप ऐसी जगह रखें जहां पर इसे चार पाँच घंटे की धूप मिल सके। जब बहुत अधिक गर्मी रहती है तब इस प्लांट को थोड़ा बचा कर रखना पड़ता है। इस प्लांट को बहुत अधिक फर्टिलाइजर भी नहीं देना है और बहुत ही कम केयरिंग में यह प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से गार्डन में चलता है। प्लांट के प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर यह प्लांट लगभग आपको साठ से अस्सी रुपये तक मिल जाएगा। छठा खूबसूरत प्लांट यह पेंटास का है। पेंटास एक हार्डी परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट है। पूरे साल यह प्लांट फ्लावरिंग करता है, लेकिन इस समय इसके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। इस खूबसूरत प्लांट को आप इस समय नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। इसकी बहुत सारी वैरायटी आपको नर्सरी पर फ्लावर कलर की देखने को मिल जाएगी। इस प्लांट के बहुत ही सुंदर सुंदर फूल आते हैं। इस प्लांट को बहुत अधिक धूप नहीं चाहिए। यह एक शेड लिविंग प्लांट है। इस प्लांट को बहुत बड़े पॉट में ग्रो करने की जरूरत नहीं होती। छोटे पॉट में भी यह प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से चलता है। पेंटास परमानेंट प्लांट है, तो एक बार आप इसे लेकर लाएंगे तो बहुत ही कम केयरिंग में यह परमानेंट गार्डन में बना रहेगा। प्लांट के प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर यह प्लांट तीस से पचास रुपये तक मिल जाएगा। सातवां खूबसूरत प्लांट यह पर्सलेन का है। पर्सलेन बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इस समय यह प्लांट बहुत ही अच्छी तरह से गार्डन में फ्लावरिंग देता है। बरसात शुरू होते ही यह प्लांट बहुत ही तेज़ी से फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। पूरी गर्मी यह प्लांट लगातार फ्लावरिंग देता है। पर्सलेन के फ्लावर आपको कई रंगों में नर्सरी पर देखने को मिल जाएंगे। इस खूबसूरत प्लांट को आप सीड से भी ग्रो कर सकते हैं। पर्सलेन परमानेंट प्लांट है, लेकिन इसी समय आपको नर्सरी पर देखने को मिलेगा। इस खूबसूरत प्लांट को आप कटिंग से भी आसानी से तैयार कर सकते हैं। इसकी कटिंग बहुत ही जल्दी फ्लावरिंग पर आ जाती है। इस खूबसूरत प्लांट के प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर यह प्लांट बीस से चालीस रुपये तक आपको मिल जाएगा। आठवां खूबसूरत प्लांट यह पोर्टुलाका का है।
पोर्टुलाका जिसे मॉस रोज कहते हैं, बहुत ही खूबसूरत इसके फ्लावर आते हैं। इसकी दो वैरायटी, एक हाइब्रिड और एक देसी वैरायटी आपको नर्सरी पर देखने को मिलेगी। हाइब्रिड वैरायटी के बहुत सारे कलर आपको नर्सरी पर देखने को मिल जाएंगे। इस खूबसूरत प्लांट को कटिंग से भी आप आसानी से तैयार कर सकते हैं और इसे सीड से भी ग्रो किया जाता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट आप इस समय नर्सरी पर देखने को मिल जाएंगे। यह एक परमानेंट प्लांट है, पूरी गर्मी विंटर यह आपके पास बना रहेगा, लेकिन गर्मियों में इस प्लांट पर फ्लावरिंग आपको देखने को मिलेगी। Barsaat में फ्लावरिंग बहुत अधिक होने लगती है। तो इस खूबसूरत प्लांट की प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर यह प्लांट लगभग बीस से तीस रुपये तक आपको मिल जाएगा। पोर्टुलाका फुल सनलाइट का प्लांट है। इस प्लांट को आप ऐसे जहाँ रखें जहाँ इसे दिन भर की धूप मिले। बहुत ही कम केयरिंग, बहुत ही कम फर्टिलाइजर में यह प्लांट परमानेंट गार्डन में बना रहता है और बहुत ही अच्छी तरह से गार्डन में फ्लावरिंग करता है। आज की लिस्ट का नवा खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यार रेन लिली का है। रेन लिली बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट होता है और इसके फ्लावर कलर आपको बहुत सारे नर्सरी पर देखने को मिल जाएंगे। इसके नाम से आपको पता चल रहा होगा रेन लिली। रेन में इस पर फ्लावरिंग बहुत ही अच्छी होती है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट बारिश का पानी पड़ते ही बहुत ही अच्छी तरह से गार्डन में फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है। ये देखिए, ये इसका प्लांट है और यह प्लांट बल्ब से तैयार होता है। इसके बल्ब आपको नर्सरी पर मिल जाएंगे या इस प्लांट को आप लाकर नर्सरी से अपने गार्डन में इस समय शामिल कर सकते हैं। एक प्लांट लाएंगे तो पूरा पॉट फैल कर या भर जाता है। पानी प्लांट पर आपको बहुत अधिक नहीं देना है। ओवर वाटरिंग से ही प्लांट ड्राई हो जाता है, लेकिन Barsaat के पानी से यह बहुत ही अच्छी तरह से फ्लावरिंग देता है। मिट्टी आप इसकी ऐसी तैयार करें कि पानी इसमें रुके ना, ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। इस प्लांट को आप ऐसी जगह रखें जहां पर इसे तीन चार घंटे की धूप मिल सके। सर्दी में प्लांट या डोरमेंसी में रहता है, गर्मी और Barsaat में फ्लावरिंग देता रहता है। प्लांट प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर यह प्लांट लगभग तीस से पचास रुपए तक इस समय आपको मिल जाएगा। सितंबर तक नर्सरी पर आसानी से मिलने वाले फ्लावर की लिस्ट का आज का दसवां बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट यह अलमंडा वाइन का है। अलमंडा की आपने एक वैरायटी नॉर्मल वैरायटी देखी थी, यह वाइन वैरायटी है। बहुत ही खूबसूरत यह प्लांट होता है। पूरे साल फ्लावरिंग करने वाला प्लांट है। जब बहुत अधिक ठंडी रहती है तभी प्लांट पर फ्लावर कम हो जाते हैं। इस खूबसूरत प्लांट को ज़रा आप बड़े पॉट में ग्रो करें। मैंने इसे बड़े पॉट में ग्रो किया। आप देखिए कितनी ऊंचाई तक इसकी हाइट बढ़ गई है और बहुत ही अच्छी तरह से यह प्लांट गार्डन में फ्लावरिंग दे रहा है। इस खूबसूरत प्लांट के फ्लावर गुच्छों में आते हैं, लगातार इस पर फ्लावर बने रहते हैं। महीने में आपको प्लांट को वर्मी कंपोस्ट देना है। इसके फ्लावर बहुत ही खूबसूरत दिखते हैं। पूरी गर्मी बरसात यह प्लांट फ्लावर से भरा रहता है। Barsaat में इस पर फ्लावर बहुत ही अधिक आने लगते हैं। इस खूबसूरत प्लांट को आप इस समय नर्सरी से लाकर अपने गार्डन में शामिल कर सकते हैं। प्लांट के प्राइस की बात कर लें तो नर्सरी पर यह प्लांट साठ से लेकर सौ रुपये तक आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए पौधे के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।